हाय हेलो बच्चों, मैं हूं हेमेंद्र शर्मा, आपका स्वागत करते हैं यूट्यूब चैनल Paper Hacker पे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में हम आपके लिए क्या लेके आए हैं, ठीक है। आज की इस वीडियो में देखेंगे बच्चों हम आपके लिए लेके क्या आए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं B.Sc का, ठीक है, B.Sc का, B.Sc का Botany का दोस्तों, Botany का फर्स्ट Paper है, ठीक है बच्चों। Botany का फर्स्ट Paper है बच्चों bsc 3rd year वालों के लिए और bsc 3rd year वालों के लिए Botany का फर्स्ट Paper है। तो इसमें देखेंगे इसकी फर्स्ट और सेकंड वीडियो जो है बच्चों हम वीडियो भाग टू वन में करवा चुके हैं, ठीक है। और वीडियो भाग टू में हमने बताया है आपको कि वीडियो भाग वन में यूनिट 3rd और यूनिट फोर्थ करवाने वाले हैं। कौन सी? यूनिट 3rd और यूनिट फोर्थ हम करवाने वाले हैं इसमें, ठीक है, वीडियो भाग टू में। तो इसमें ध्यान से देखिएगा कि वेरी Important Question आए हैं, ठीक है, वेरी वेरी Important Question आए हैं आपके लिए। तो कृपया करके वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है, ठीक है बच्चों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, ठीक है बच्चों। और देखेंगे इसमें जो है हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया हुआ है बच्चों। और आपको अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो बच्चों हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आपको वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ जो है आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगी, ठीक है बच्चों। पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगी बच्चों। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं बच्चों तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोज एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। देखेंगे पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे बच्चों, जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, लाइक करते रहेंगे वीडियो को, ठीक है। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखेंगे पहला क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पर। पहला क्वेश्चन दिया है जीन बैंक की परिभाषा लिखिए, यानी कि जीन बैंक की परिभाषा क्या है। तो जीन बैंक की परिभाषा क्या होती है बच्चों, हम बताते हैं आपको। जीन बैंक जीन या जर्मप्लाज्म के संरक्षण हेतु पौधे के रोपण की एक विधि है, ठीक है। इसमें प्लांट जेनेटिक्स रिसोर्स को जीवित पौधे के रूप में रखा जाता है, ठीक है। किसके रूप में रखा जाता है? जीवित पौधे के रूप में रखा जाता है, ठीक है। तो ये इसकी परिभाषा हो गई, ठीक है बच्चों। तो इसको हम देख सकते हैं, इसकी परिभाषा हम देख सकते हैं, परिभाषा दी हुई है जीन बैंक, यानी कि जीन बैंक जीन या जर्मप्लाज्म के संरक्षण हेतु पौधे के रोपण की एक विधि है। इसमें प्लांट जेनेटिक्स रिसोर्सेस को जीवित पौधे के रूप में रखा जाता है, ठीक है बच्चों। तो वेरी Important Question है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद करके रखिएगा इसको, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है इन सिटू संरक्षण का परिभाषा लिखिए, यानी कि इन सिटू संरक्षण की परिभाषा लिखिए। तो इन सिटू संरक्षण की परिभाषा क्या होगी, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से बताएंगे। तो इसमें देखेंगे हमारा जो राइट आंसर है उसमें क्या रहने वाला है, परिभाषा इसकी क्या है, जीवों के संरक्षण की वह विधि जिसमें उन्हें उनके प्राकृतिक आवासों में संरक्षित किया जाता है, इन सिटू संरक्षण कहलाते हैं। क्या कहलाती हैं? इन सिटू संरक्षण कहलाती हैं। तो बच्चों देखोगे इसका, इसकी भी एक परिभाषा देख लो, ये दिया है जीवों के संरक्षण की वह विधि जिसमें उन्हें उनके प्राकृतिक आवासों में संरक्षित किया जाता है, इन सिटू संरक्षण कहलाते हैं, ठीक है बच्चों। तो वेरी Important Question है, याद करते रहिएगा, याद करते रहिएगा इसको, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रॉयल वानस्पतिक उद्यान कहाँ है? तो रॉयल वानस्पतिक उद्यान कहाँ पर है, जल्दी से बताएंगे।
जल्दी से बताएंगे बच्चों कौन सा राइट आंसर इसमें है। तो देखेंगे इसका जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, शिवपुर कोलकाता में, ठीक है। तो रॉयल वानस्पतिक उद्यान कहाँ पर है? शिवपुर कोलकाता में स्थित है। राइट आंसर रहेगा शिवपुर कोलकाता, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहरलाल उष्णकटिबंधीय वानस्पतिक उद्यान तथा शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तथा शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो इसका राइट आंसर रहने वाला है तिरुवनंतपुरम केरल में, ठीक है। तो कहाँ है शोध स्थान इसका, कहाँ है? तिरुवनंतपुरम केरल में है, तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी कि फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है। तो क्या करना है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो इसमें देखेंगे पहला क्वेश्चन दिया है, पादप आनुवंशिक संसाधनों का संसाधनों का हास कहलाता है। तो क्या कहलाता है जल्दी से बताएंगे, इसका राइट आंसर कौन सा रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसमें क्या आने वाला है, तो इसमें जो आंसर आएगा बच्चों, इसमें जो बच्चों हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, आनुवंशिक अपरदन। क्या रहेगा? आनुवंशिक अपरदन इसमें राइट आंसर आएगा। क्या आएगा इसमें? आनुवंशिक अपरदन, ठीक है, आनुवंशिक अपरदन, ठीक है, आनुवंशिक अपरदन इसका राइट आंसर होगा। अगला देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है, तो क्या स्थित है जल्दी से बताएंगे कहाँ पर स्थित है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है, कहाँ पर स्थित है? तो लखीमपुर खीरी में स्थित है। ऑप्शन में क्या हो जाएगा हमारा, लखीमपुर खीरी राइट आंसर रहेगा। लखीमपुर खीरी में स्थित है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान लखीमपुर खीरी में स्थित है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में का संरक्षण किया गया है। तो जल्दी से बताएंगे किसका संरक्षण किया गया है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में किसका संरक्षण किया गया है, राइट आंसर बताएंगे इसका क्या होगा। तो इसमें जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, बंगाल टाइगर, ठीक है, क्या होगा, बंगाल टाइगर इसका राइट आंसर होगा, बंगाल टाइगर इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंग्रोव वनस्पति है, मैंग्रोव, ठीक है, मैंग्रोव वनस्पति है, मैंग्रोव वनस्पति क्या है जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या होगा, राइजोफोरा, ठीक है, राइजोफोरा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है बच्चों, राइजोफोरा इसका राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सभी बच्चे। दिया है में ऊतकों एवं कोशिकाओं को हिमीकरण अवस्था में रखा जाता है। तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है, कौन सा राइट आंसर आएगा इसमें रिक्त स्थान की जगह पे। तो देखेंगे रिक्त स्थान की जगह पे क्या आने वाला है, क्रायो बैंक। क्या आने वाला है, क्रायो बैंक आएगा।
क्रायो बैंक इसका राइट आंसर होगा, क्रायो बैंक इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्रायो बैंक में ऊतकों एवं कोशिकाओं को हिमीकरण अवस्था में रखा जाता है, ये हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पादप आनुवंशिक संसाधनों का ह्रास कहलाता है। पादप आनुवंशिक संसाधन संसाधनों का ह्रास कहलाता है, तो क्या होगा राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, option number B, option number B हमारा राइट रहेगा। आनुवंशिक अपरदन, आनुवंशिक अपरदन हमारा राइट आंसर रहेगा। पादप आनुवंशिक संसाधनों का ह्रास कहलाता है, तो आनुवंशिक अपरदन हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन एवं स्थान सॉरी निम्न में से कौन स्व स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत आता है। तो इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहने वाला है, जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा, all of these, all of these ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ऑल ऑफ these हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जल्दी से वीडियो को लाइक करते रहिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों, ठीक है, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अगला देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन सा बहि स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत आता है। तो कौन सा है जो बहि स्थानीय संरक्षण के अंतर्गत आता है, कौन सा राइट आंसर रहेगा इसमें से, तो इसमें कौन सा ऑप्शन रहेगा, तो इसमें भी हमारा जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, all of these, all of these हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, पादप आनुवंशिक संसाधनों को जीवित पौधों के रूप में निम्न में से किस में रखा जाता है। तो निम्न में से किस में रखा जाता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसमें राइट आंसर क्या रहेगा। तो देखेंगे बच्चों इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर रहेगा, in field gene bank, in field gene bank ये हमारा राइट आंसर रहेगा, option number A, option number A हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी देखते रहिएगा साथ साथ में, इंग्लिश में भी दिया हुआ है तो इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी देखते रहिएगा, समझते रहिएगा साथ साथ में, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए आपके लिए इस वीडियो में, ठीक है, लास्ट तक देखिएगा पूरी वीडियो को, बड़े मजेदार वीडियो रहने वाली है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, अग्रांकित में से किसमें ऊतकों एवं कोशिकाओं को हिमीकरण की अवस्था में रखा जाता है। तो इसमें राइट आंसर क्या रहने वाला है हमारा, इसमें राइट हमारा कौन सा राइट आंसर रहने वाला है, कौन सा राइट आंसर रहने वाला है इसमें हमारा, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा, in cryobank, in cryobank ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, यूनिट फोर्थ। यूनिट फोर्थ में क्या दिया है, एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए, ठीक है। तो इसमें देखना है, पहला क्वेश्चन दिया है, पोलन के अंकुरण हेतु कार्बोहाइड्रेट का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो इसका सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है, राइट आंसर बताएंगे। सबसे सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, सुक्रोज रहेगा, ठीक है। क्या रहेगा, सुक्रोज इसका राइट आंसर रहेगा, सुक्रोज इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मानक विचलन का वर्ग क्या कहलाता है? मानक विचलन का, मानक विचलन का वर्ग क्या कहलाता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा। मानक विचलन का वर्ग क्या कहलाता है, इसमें क्या ऑप्शन रहेगा? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, प्रसरण, ठीक है। क्या रहेगा, प्रसरण इसका राइट आंसर रहेगा, प्रसरण इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, कई वर्ग का सॉरी काई वर्ग का सूत्र लिखिए। तो काई वर्ग का सूत्र क्या होता है, काई वर्ग का सूत्र क्या होता है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देख लेंगे काई वर्ग का सूत्र जो होता है वो क्या होता है, X square equal to delta बड़े ब्रैकेट में O minus E upon O minus E का होल स्क्वायर अपॉन ई, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया काई वर्ग का सूत्र, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा आपकी स्क्रीन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, काई वर्ग परीक्षण किसने प्रतिपादित किया था? तो काई वर्ग परीक्षण किसने प्रतिपादित किया था, जल्दी से देखेंगे। इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, फिशर, ठीक है। फिशर हमारा राइट आंसर रहेगा, फिशर हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, परागकणों के पात्रे अंकुरण के लिए प्रयुक्त रसायन है। तो प्रयुक्त रसायन कौन सा है, जल्दी से देखेंगे। इसमें राइट आंसर कौन सा आने वाला है, जल्दी से तो देखेंगे। इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, सुक्रोज, ठीक है। सुक्रोज हमारा राइट आंसर होगा, इसमें सुक्रोज आएगा, सुक्रोज हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला दिया है नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिविदर्की परागकण में पाए जाते हैं, यानी कि त्रिविदर्की परागकण में पाए जाते हैं। जल्दी से बताएंगे इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, अधिकांश द्विबीजपत्री पौधे, ठीक है। क्या रहेगा, अधिकांश द्विबीजपत्री पौधे, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। त्रिविदर्की परागकण में परागकण अधिकांश द्विबीजपत्री पौधों में पाए जाते हैं, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बच्चों, काई स्क्वायर का मान प्राप्त करने हेतु पियर्सन का सूत्र है। तो पियर्सन का सूत्र कौन सा होगा, इसमें राइट आंसर क्या रहेगा हमारा, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? तो बच्चों वही राइट आंसर रहेगा। इसमें हमारा जो सूत्र होता है वो क्या होता है, X square equal to डेल्टा बड़े ब्रैकेट में ओ माइनस ई का होल स्क्वायर अपॉन ई, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है विचलन का धन वर्गमूल कहलाता है। विचलन का धन वर्गमूल कहलाता है, तो क्या कहलाता है धन वर्गमूल? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? मानक विचलन, ठीक है, मानक विचलन इसके राइट आंसर आएगा। क्या आएगा? मानक विचलन, ठीक है, मानक विचलन इसमें राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काई बर्ग टेस्ट प्रस्तुत किया जाता, यानी कि टाई टाई बर्ग टेस्ट प्रस्तुत किया था, तो किसने किया था? इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला हमारा? इसमें हमारा राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा, ए आर फिशर ने। ए आर फिशर ने ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैल्यूज का एक सेट जो जो इवेंट के लिए रिकॉर्ड होता है कहलाता है, क्या कहलाता है? राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें? इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? जल्दी से देखेंगे, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर सी डाटा, ठीक है, डाटा हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जैव विज्ञान में सांख्यिकी के प्रयोग को कहते हैं। जैव विज्ञान में सांख्यिकी के प्रयोग को कहते हैं, तो क्या कहते हैं सांख्यिकी के प्रयोग को? राइट आंसर इसका कौन सा रहेगा? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, option number C both of the above, both of the above, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, जैविक प्रयोगों में जो आंकड़े वास्तविक रूप में प्राप्त होते हैं कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा हमारा? इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहेगा? तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या रहने क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए रहने वाला है रॉ डाटा, रॉ डाटा ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला देखेंगे, कार्ल पर्सन ने अठारह सौ तिरासी में किस टर्म को प्रतिपादित किया था? किस टर्म को प्रतिपादित किया था? तो इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है बच्चों? जल्दी से बताएंगे इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। सभी बच्चे देखेंगे, राइट आंसर बताएंगे, जवाब देंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या आंसर रहेगा? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, स्टैंडर्ड डिवीजन यानी कि मानक विचलन, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, standard division, option number A हमारा राइट रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है परसेंटेज फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को किससे प्रदर्शित करते हैं? तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? जल्दी से सभी बच्चे राइट आंसर देंगे, राइट जवाब देंगे सभी बच्चे, कौन सा ऑप्शन राइट रहेगा इसमें से?
तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा वो क्या क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, पी डायग्राम, ठीक है, पी डायग्राम ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकीर्ण आरेख द्वारा ज्ञात होता है, प्रकीर्ण आरेख द्वारा ज्ञात होता है तो क्या होता है, जल्दी से राइट आंसर देंगे, जल्दी से राइट जवाब देंगे इसका क्या राइट राइट आंसर रहने वाला है हमारा। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी रहेगा, दो चरों के मध्य संबंध की प्रकृति, दो चरों के मध्य संबंध की प्रकृति, ये हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों, ठीक है, द नेचर ऑफ रिलेशनशिप, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर है, रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिया हुआ है, सभी बच्चे इसको जल्दी से बताएंगे। प्रतिदर्श या सैंपल का आकार निर्भर करता है, यानी कि प्रतिदर्श या सैंपल का आकार निर्भर करता है, तो किस पर निर्भर करता है, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका देंगे, कौन सा रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर डी रहेगा, उपरोक्त सभी, all of them, all of them, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, उपरोक्त सभी, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक असंतत, एक असंतत चर की बारंबारता को प्रदर्शित कर सकते हैं, तो किसके द्वारा प्रदर्शित कर, कर सकते हैं, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या रहेगा। इसमें राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। वेरी Important Question है, वेरी वेरी Important Question, कृपया करके लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, बहुत ही मजे आने वाले हैं इस वीडियो में। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा भाई क्या रहने वाला है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इसमें जो हमारा आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर डी रहेगा, उपरोक्त दोनों, उपरोक्त दोनों, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, यानी कि लाइन आरेख द्वारा और बार एक आरेख द्वारा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, संतत चरों को प्रदर्शित करते हैं, संतत चरों को प्रदर्शित करते हैं, तो इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहेगा बच्चों को क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए रहेगा, ठीक है, हिस्टोग्राम द्वारा, हिस्टोग्राम द्वारा ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे क्या दिया बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है बहुलक होता है, बहुलक होता है तो बहुलक क्या होता है, जल्दी से बताएंगे, राइट आंसर इसका क्या रहेगा, बहुलक होता है तो इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। माध्य, माध्य हमारा राइट आंसर रहेगा, मीन, माध्य हमारा राइट आंसर रहेगा बहुलक, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी बहुलक ऑप्शन नंबर ए रहेगा, सर्वाधिक सामान्य मान, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, सर्वाधिक सामान्य मान हमारा राइट आंसर रहेगा। मोस्ट फ्रिक्वेंट वैल्यू, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है औसत मान होता है, औसत मान होता है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, औसत मान होता है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे।
तो इसमें जो है हमारा राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए ही रहेगा, माध्य, ठीक है, माध्य हमारा राइट आंसर रहेगा। इंग्लिश वाले स्टूडेंट देखते रहिएगा साथ साथ में, वेरी Important Question है, साथ साथ में इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी देखते रहिएगा इसको, ठीक है। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया है आपकी स्क्रीन पे, माध्य विचलन किसके द्वारा निकाला जा सकता है? माध्य विचलन किसके द्वारा निकाला जा सकता है? जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। राइट आंसर कौन सा रहने वाला है इसमें से? तो देखेंगे बच्चों इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी के द्वारा, यानी कि all of them, all of them उपरोक्त सभी के द्वारा, ठीक है। समांतर माध्य, बहुलक माध्य का इनके सबके द्वारा जो है क्या निकाला जाता है? माध्य विचलन निकाला जा सकता है, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? काई वर्ग टेस्ट है, काई वर्ग टेस्ट है। तो इसमें जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसका। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा काई वर्ग टेस्ट है, तो इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो बच्चों क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए रहने वाला है। सार्थकता का टेस्ट, सार्थकता का टेस्ट, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। Test of significance of overall division, ठीक है, ओवरऑल डिवीजन सिक्योर्स, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है? सह संबंधन गुणांक की प्रायिक त्रुटि का सूत्र है, यानी कि सह संबंधन गुणांक की प्रायिक त्रुटि का सूत्र है। तो इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? इसमें से राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसमें जो हमारा राइट आंसर रहने वाला है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, one minus R square upon under root N, one minus R square upon under root N, ये हमारा राइट आंसर होगा बच्चों। ये हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था बच्चों, ठीक है बच्चों। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो जल्दी से लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारी आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। और बच्चों एक बात बता दें, इसकी पीडीएफ जो है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। पीडीएफ आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में दी हुई है, ठीक है बच्चों। ध्यान ध्यान से पढ़िएगा, पूरी वीडियो को देख के जाइएगा, वेरी Important Question है वीडियो में, ठीक है बच्चों। अच्छा बच्चों, जय हिंद, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।